यहां पर हम लोग discuss करेंगे जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को थोड़ा सा बताया था कि मेरे पास जितने भी questions मैंने solve करें जितने भी analysis करी हो यह से members पर यह से frames पर यह से beams पर करी जिस पर कभी कोई force नहीं लग रहे थे यदि आपको force specially दे रखे हैं यदि members क के उपर तो फिर उसके हिसाब से reactions develop होगे अब मैं कहूं कि यार मेरे member पर सिर्फ vertical forces लग रहे हैं तो फिर horizontal reaction क्यों develop होगी आपके support पर तो फिर मुझे horizontal reaction नहीं लेना पड़ेगी समझ रहे मैं क्या बोल रहा हूं यदि मैं कहता हूं कि मेरे पास कोई fix support है उस पर कितनी external reactions आत है कैसे देखिए जैसे कि हमारे हमने कहा कि हमारे पास यह हमारा यह रहा fixed beam यह रहा हमारा एक fixed beam ठीक है यहाँ पर external reactions कितनी आती है जन्रली तीन आती है तीन आती है कौन-कौन सी एक होती है आपकी RX एक होती है आर भाय और एक होती है आपकी MZ यहाँ पर भी आपकी RX यहाँ पर आपका यह मतलब सपोर्ट पर आर्वफाय और आपका मजड हो सकता है तो टूटल है भी हो तीन बीयेक्षन आगयी यहाँ भी तीन रियेक्षन आगयी ठीक है यह कब हुई मतलब registered क्या है कि यह इतनी reaction इन ईन सपोर्ट पर आ सकती है लेकिन A कितनी रही है वो जाना ज़रूरी है based on load तो यहाँ पर मैं कहूँ कि मेरे पास एक same member है कुछ इस तरीके से उस पर केवल एक point load हमने या सिर्फ एक vertical load लगाया अरे भाई जब सिर्फ vertical load लग रहा है तो सिर्फ vertical reaction और moment आएगा सिर्फ vertical reaction और moment आएगा मतलब यहाँ पर total reaction 2 हो गई है यहाँ पर भी total reaction 2 हो गई मतलब total external reaction इस condition में कितनी हो गई आपकी 4 और यहाँ पर total external reaction कितनी हो रही थी यहाँ पर 3 आ रही थी यहाँ पर 3 आ रही थी external reaction हो गई थी 6 मतलब इतनी reaction आ सकती है इतनी reaction आ रही है under this load मैं यदि कहूँ कि मैंने यहाँ पर एक incline load लगा दिया कुछ इस थरीके से अब आ सकती है reactions क्योंकि incline load है तो इसके दो component बने होंगे एक तो vertical component बना होगा एक horizontal component बना होगा तो horizontal component के लिए horizontal reaction लगना चाले होगी vertical के लिए bending moment और vertical reaction लगना चाले होगी तो जब भी incline loads लगे हुए हो आपके members के उपर या कोई horizontal forces directly दिये गए हो frames के उपर उस condition में तीन-तीन reaction दोनों supports पर develop होगी otherwise सिर्फ vertical loads है तो bending moment and vertical reaction ही develop होगी horizontal reaction develop नहीं होगी यहाँ तक की बात clear तो उसके basis पर हमें discussion देखना है तो फिर आप जब reaction external reaction change होगी तो static indeterminacy भी तो change हो जाएगी भाई साब इस condition में आप से पूछू static indeterminacy तो कुछ और निकलने वाली रहेगी यहाँ पर मैं पूछू तो कुछ और निकलने वाली रहेगी यहाँ पर मैं अदि आपसे indeterminacy पूछू कितना है तो इस condition का indeterminacy externally कितना आ जाएगा external reaction 6 minus 3 equilibrium equation तो यहाँ पर कितनी आ गई external reaction 6 में से 3 गया बचा 3 internal indeterminacy दिख रही है क्या नहीं internal indeterminacy जो है वो है आपकी 0 तो 3 plus 0 तो यहाँ पर static indeterminacy कितनी आ गई 3 आ चुकी है लेकिन यहीं पर मैं इसका पूछूँ कि static indeterminacy इसके अंदर निकालो तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा पहले external indeterminacy निकालना होगा external reaction 4 है और equilibrium equation कितनी लेना पड़ेगा 2 क्यों भाई 2 क्यों यहीं नहीं member में तो summation fx equal to 0 में लगाऊंगा ही नहीं यूज ही नहीं पड़ेगा तो यहाँ लेने से मतलब क्या है तो यहाँ पर equilibrium equation मुझे 2 लेना पड़ेगी summation fx equal to 0 में नहीं ले रहा हूं ठिक सिर्फ ले रहा हूं summation fi equal to 0 summation mz equal to 0 2 equation of equilibrium तो यहाँ पर आपके external reaction कितने आगए 4 में से दो गया बचा 2 internal determination कुछ दिख रही है क्या नहीं दिख रही है ना तो कोई release direction है और नहीं कोई loop बन रहा है तो 0 तो यहाँ पर ds कितना बनता हुआ आपको नजर आ गया 2 तो इस तरीके से मतलब beam का type same था पर 2 बन गई 3 और 2 type of beam is same तो जब आपके loads लगने लगते हैं तो थोड़ासा picture थोड़ासा game change हो जाता है static determination कालने का क्योंकि according to load we have to consider number of reaction and according to loads we have to consider number of equilibrium condition तो जो आप equilibrium condition 2D में by default 3 ले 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 थे 3D में by default 6 ले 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 वो अब आपको by default नहीं लेना है थोड़ासा source समझ के लेना होगा कि कितने loads लग रहे हैं किस type के loads लग रहे हैं तो कौन-कौन से equilibrium equations बनेने वाली रहेगी clear है तो यहाँ पर मैं उसी पर discussion लिखना चाहूँगा उसी कि मैं बात यहाँ पर आप लोगों के साथ करना चाहूँगा कि जब loads लगते हैं तब static indeterminacy अच्छे से मैं मतलब हम discuss करते हैं के से निकाली जाना चाहिए यह तो एक problem होगी जो मैंने discuss कर दी यह लोग आप चाहें तो note कर सकते हैं यहाँ पर मैं लिखूँगा special case और वो क्या है when loads are occurring in the given structure structure कहो या हमारा beam कहो या फिर frame कहो then accordingly क्या करना या आपको then accordingly number of reaction and equation of equilibriums number of reaction and equations of equilibrium यह equilibrium shall be considered समझ माई बात कहके ना चाह रहा हूँ मैं अब जैसे कि एक example लेके मैं समझते हैं example मैंने कहा कि हमारे पास एक beam है कुछ इस तरीके से example ले रहा हूँ मतलब मैं आप लोगों का assignment का question number 8 ले रहा हूँ तो example नहीं लिखता हूँ मैं लिखता हूँ assignment का question number 8 so question number 8 of your assignment category तो वहाँ पर आप लोगों को एक beam नजर आ रहा है कुछ इस तरीके से continuous beam है बीच में roller support दिया गया है अच्छा ये भी representation किसका है roller support का है ठीक है हम केसे बनाते थे एसा भी मना सकते है या फिर एसा भी बना सकते है both are presenting या giving the same vertical reactions only तो यहाँ पर हम इसको roller support कहते है और दूसरा end भी आपका यहाँ पर क्या है मेरे पास fix है अब यहाँ पर हमारे पास दोनों ही spans में loads दिये गए है वो बोला गया है static indeterminacy हमें निकालना है हमने देखा कि यदि हमारे पास externally load लग रहा है हम external indeterminacy निकालना है internal indeterminacy निकालना है तो external indeterminacy आप लोग जानते हैं क्या होती है external indeterminacy यह होती है आपकी external reaction minus number of equilibrium number of equilibrium equations ठीक है अब यहाँ पर जो external reactions पहले हम निकालते हैं external reactions यहाँ पर cable vertical loads लग रहे हैं तो एक vertical reaction आएगी और एक bending moment आएगा यहाँ पर भी सिर्फ vertical reaction आएगी और सिर्फ bending moment आएगा और यह roller support पर एक vertical reaction आएगी तो total reactions कितनी हो गई एक दो तीन चार पांच total reaction आपके पास लग रही है पांच so five minus number of equilibrium equation 2D में actually होती कितनी है तीन लेकिन यहाँ पर use में कितनी आ रही है केवल दो और वो दो क्या है summation fy equal to zero summation fy equal to zero हाँ यह use में आ रहा है summation m6 equal to zero हाँ यह use में आने वाला है क्योंकि bending moments आने वाले रहेंगे vertical reactions आने वाले रहेंगे कोई भी horizontal forces नहीं लग रहे हैं member पर इसलिए summation fx equal to zero can be ignored can be ignored or is not required I should write break it में लिख सकता हूँ is not required क्यों required नहीं है because यहाँ पर आपके कोई भी horizontal forces नहीं लग रहे हैं directly यदि कोई horizontal forces लगते हैं तो equilibrium equation तीन लेता और यहाँ पर भी reaction rx और rx consider करता inclined load भी लग जाता तो भी उसका horizontal component यदि मुझे मिलता तो जरूर मैं यहाँ पर rx और rx consider करता और यहाँ पर तीन equilibrium equation consider करता लेकिन यहाँ पर सिफ vertical load है इसलिए मेरे पास दो ही equation of equilibrium है summation fy equal to 0 summation mz equal to 0 तो यहाँ पर मैंने लिखा 2 तो यहाँ पर external in determination मेरे पास 5 minus 2 कितनी आ चुकी है 3 आ चुकी है clear है यहाँ तक की बात है तो अब जदी मैं आप लोगों को कहूँ कि जब भी loads लगते हैं इसलिए मैंने लिखाया है कि जब भी loads लगते हैं तो according to type of loads आप लोगों को यहाँ पर number of equilibrium equations and number of external reactions estimate करना या determine करना है यहाँ पर internal indeterminacy क्या है 0 internal indeterminacy दिख रही है क्या भी यह आपकी internal indeterminacy क्या होती है 3C minus released reaction no released reaction no loop तो internal indeterminacy 0 so final static indeterminacy कितनी आ गई external static indeterminacy internal static indeterminacy को जम करेंगे तो final answer मिल जाएगा 3 हमारा answer क्या आ चुका है 3 आ चुका है बस समझ मैं है आपके answer आ गया 3 अब मैं क्या कर रहा हूँ same beam वापस से दे रहा हूँ लेकिन उस पर load नहीं लगा रहा हूँ तो देखते हैं फिर क्या answer आता है तो हमने क्या किया हमने same beam वापस से लिया मैंने क्या किया कि चलो अभी मैं question no 8 ही solve कर रहा हूँ आपका answer आ चुका question no 8 के लिए answer is 3 यह आपका answer है मैं थोड़ा सा extension कर रहा हूँ अपना discussion मैं बल रहा हूँ for example यदि हम same beam consider करें तो और उस पर load न लगाए तो क्या same answer आएगा तो मेरा answer होगा नहीं same answer नहीं आएगा different answer आएगा मैं बल रहा हूँ static indeterminacies की निकालो load नहीं लगाए तो load नहीं लगाए तो इस बार आपका vertical reaction भी consider क्या जाएगा horizontal भी consider क्या जाएगा reaction भी consider क्या जाएगा vertical भी horizontal भी moment भी तो यहाँ पर external reaction तीन आ गई यहाँ पर भी external reaction तीन आ गई और यहाँ पर vertical reaction एक आ गई सो total external reactions कितनी है हमारे पास 3 और 3 6 और 1 7 external reactions आ चुकी है हमें निकालना था external static indeterminacy जो कि होती है external reaction minus number of equilibrium condition loads नहीं लग रहे हैं मतलब 3 equilibrium equation में ले रहा हूँ सो यहाँ पर DSE will be equal to 7 minus 3 equal to 4 यह आ चुका है external indeterminacy internal indeterminacy देखते हैं क्या होता है वो formula होता है हमारे पास 3C minus RR 0 है हमारे पास कोई value नहीं है तो finally static indeterminacy का answer कितना आ चुका है 4 इन दोनों को sum करेंगे 4 plus 0 is 4 तो यह आपका answer है static indeterminacy का जब load नहीं लग रहे हैं तब या incline load लग रहे हैं तब यदि मैं incline load भी लगा दूना तब भी आपका answer 4 रहेगा लेकिन जब सिर्फ vertical load लगे थे तब आपका answer कितना आया था 3 आया था जब कोई load नहीं दिया गया हो या incline load दिया गया हो तब आपका answer 4 आएगा क्योंकि यहां पर मैंने horizontal reaction consider करी है यहां पर मैं horizontal reaction consider नहीं करी है एक और question में यहां पर आप लोग के साथ में determination मिले यह भी possible हो सकता है एक question लेता हूँ मैं वो आपका assignment का question number 9 है question number 9 of assignment अब यहां पर देखो उसमें क्या दे रखा है आपको लोगों को कुछ इस तरीके से दिया हुआ है ठीक है यह member दिया है और इस पर उन्होंने load लगाया है और पूछा है बताओ static indicator में से कितनी होगी तो यहां पर फिर वोई बात कि vertical load लग रहा है तो vertical load लगने पर आपका roller में तो vertical reaction आए गई यहां पर भी vertical reaction आए गई hinge पर दो reaction आते हैं RX और भाय लेकिन RX से तब आता है जब horizontal forces लग रहे हो या inclined force लग रहा हो तो inclined force लिसने में खेता हूँ क्योंकि inclined forces से horizontal component मिल जाता है मुझे तो यहां पर कोई horizontal force या inclined force नहीं लग रहा है तो यहां पर केवल एक ही reaction consider की जाएगी वो रहेगी आरभाय है horizontal reaction RX यहां develop नहीं होगी develop हो सकती है hinge पर यह उसकी छमता है capacity है कि वो दो reaction RX यह डेवलप कर सकता है लेकिन develop कितनी हो रही है अभी फिलाल में एक क्यों क्योंकि आपने केवल vertical load लगा रखा है तो यहां पर हमारे पास external reaction कितनी आ चुकी है 1 प्लस 1 प्लस 1 टोटल 3 external reaction आ चुकी है हिंच होने के बावजूद भी महीं आप पर किवल एक ही vertical reaction ले रहा हूँ horizontal नहीं ले रहा हूँ क्योंकि load vertical है अब हमें निकालना था external static indeterminacy RE minus number of equilibrium condition कितनी equilibrium condition ले लूँ भाई साब में 2 summation fx equal to 0 summation fy equal to 0 and summation mz equal to 0 fx के लूँगा क्या नहीं लूँगा क्योंकि भाई fx लेके मैं क्या करूँगा क्योंकि यह horizontal force तो लगी नहीं रहा है ना so I should not consider summation fx equal to 0 so I have considered only two equation of equilibrium so यहाँ पर external कितना आचुका है reactions यहाँ पर external static indeterminacy आचुकी है 3 minus 2 dse equal to 1 आचुकी है अब हम बात कर लेते हैं internal static indeterminacy की internal static indeterminacy का formula मुझे याद है 3c minus released reaction number of loops नजर आ रहे हैं क्या नहीं release direction है क्या हाँ है कितनी है released reaction so released reaction मुझे एक नजर आई दो members connected है तो m minus 1 1 तो यहाँ पर आपके पास internal static indeterminacy नजर आ चुकी है 0 minus 1 so internal static indeterminacy is minus 1 आ चुकी है clear है यहाँ यहाँ तक की बात आप लोगों के पास में external indeterminacy भी है आप लोगों को पास में internal indeterminacy भी है दोनों को sum करेंगे answer मिलेगा और static indeterminacy 1 minus 1 कितना हो चुका है static indeterminacy 0 मतलब यह क्या है आपका given beam aesthetically determinate है यह आप strength of material वाली analysis से solve कर सकते हैं चाहे यह continuous नजर आ रहा है लेकिन आप इसको easily solve कर सकते हैं इसमें किसी भी advance method की जरुवत नहीं पड़ेगी ठीक है यह मैंने आप लोगों को load को consider करते हुए बताया आप मैं बोल रहा हूँ तो same question लो और load मत लगाओ और जरा बताओ क्या वो भी aesthetically determinate है या indeterminate है तो मैंने कहा example for example के लिए मैं आप लोगों को बताता हूँ यदि हम roller support वापस से यहां भी मान रहे हैं यह आपका roller support यह आपका internal hinge और यह आपका hinge support load नहीं लगा रहा हूँ तो reaction देखते हैं कितनी develop होगी यहां पर एक reaction यह develop हुई एक reaction यहां पर develop होगी ry ry और यहां पर rx और ry दोनों develop होगी मतलब यहां पर एक reaction डेवलप हुआ यहां पर भी एक reaction डेवलप हुआ यहां पर दो reaction डेवलप होगा तब कि तब देखेंगे कि लोड यदी इंक्राइंड है तो दो रियक्शन, लोड वर्टिकल है तो क्यावल एक रियक्शन, लोड होराइजोंटल भी यदी लग रहे हैं तब भी दो रियक्शन, तो यहाँ पर हमारे पास total external reactions कितनी आ चुकी है, 1 plus 1, 2 plus 2, 4 external reactions आ चुकी है, यह लगाँगा, मैं summation fx equal to 0 भी लगाँगा, fy भी लगाँगा, mz भी लगाँगा, so यहाँ पर external indeterminacy 4 minus 3, 1 आ गया, same internal indeterminacy कि यदी मैं बात करूं, so 3C minus, release the reaction से, release reaction कितनी ही मेरे पास, मात्र एक release reaction है, और वो कुन सा reaction release हुआ है, bending moment हमको हमने internal hinge provide करके release कर दिया है, so यहाँ पर internal indeterminacy 0 minus 1, तो internal indeterminacy यहाँ पर आपकी minus 1 आ चुकी है, तो आप लोगों के पास में external static indeterminacy भी है, और internal static indeterminacy भी है, अब आपको क्या करना है, आपको दोनों ही indeterminacy मौजूद है, तो हम static indeterminacy total निकाल सकते हैं, that is external indeterminacy plus internal indeterminacy, so यह क्या हो जाएगा, 1 minus 1, so ds will be equal to क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो आप लोगों को एक बात notice करना चाहिए, लोड लगाने के बावजूद भी, यह aesthetically क्या था, determinate बना हुआ था, और लोड नहीं लगाने पर भी, यह क्या बना रहा, aesthetically determinate बना रहा, तो मैं आपको लोगों को यही सिखाना चाहा रहा था, कि जरूरी नहीं है कि लोड लग जाने पर आपका static indeterminacy हमेशा change हो जाए, एक बार देखो, इस वाले particular problem के लिए मुझे static indeterminacy 3 मिला था, जिसको without load मुझे 4 static indeterminacy मिला था, वही मैंने यह वाला problem लिया, तो with load 0 मिला और without load भी 0 मिला, ठीक है, तो possibility है कि load लगे या ना लगे, दोनों के लिए same भी आ सकता है, हमेशा अलग नहीं आएगा, यह जरूरी नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए concept कि कब आपको कौन सी reaction और कौन से कितने number of equilibrium equations लेना हों एक question में यहाँ पर देखता हूँ, question number आप लोगों का 10 रहेगा यह assignment questions की category से, assignment question की category से question number 10 देखते हैं हम, दिया है आपको कुछ इस तरीके से एक problem एक frame है, यहाँ पर internal hinge बना हुआ है, यहाँ पर hinge support है, और इधर को roller support दिया गया है ठीक है, अब यहाँ पर हमें निकालना है static indeterminacy, कैसे निकालें, simple, आप क्या करिए, external indeterminacy निकालिए, यहाँ पर कितनी reaction आएगी, कोई load दिये हैं क्या, नहीं दिये है तो यहाँ पर कितनी reaction आएंगे, दो आएंगे, कौन-कौन से, rx and ry, और यहाँ पर कितना आएगा, केवल 1 आएगा, ry, यहाँ पर external reaction, re minus equilibrium equation 3, so external reaction is equal to 3, 2, 1, 3, minus 3, so external reaction कितनी हो गए, external indeterminacy कितनी हो गई हमारे पास, 0 हो गई है मैं internal indeterminacy की आदि आप लोगों से बात करूँ, तो internal indeterminacy की हम बात करें, यह कितना है indeterminacy, यह होता है, 3C minus rr, c क्या है number of loop, क्या loop दिख रहा है, close वाला नहीं, यह पूरा open area है, so no loop, तो यहाँ पर aesthetic indeterminacy, c0 है, तो first term 0 minus, release reaction दिख रही है, यह वाली, तो इससे कितने members connected है, 2, तो m minus 1 is 1, so 2 minus 1 is 1, मतलब release reaction 1 दीखी मुझे, so यहाँ पर कितनी value आ गई, internal indeterminacy की minus में आ चुकी है, तो इसको solve करूँगा, so static indeterminacy is equal to external plus internal, so ds will be equal to 0 minus 1, so यहाँ पर ds कितना आ चुका है, minus indeterminacy आ चुकी है, मतलब aesthetically यह क्या है, determinate तो है, लेकिन unstable है, जब भी आपकी static indeterminacy minus आ जाए, negative आ जाए, तब वो structure क्या है, unstable कहलाता है, हलाकि मैं एक अलग बड़ा सा topic, पूरा detail में पढ़ाने वाला हूँ, stability and unstability of structure पर, आभी फिलाल में सिर्फ इतना समझे इस particular question के लिए, कि when ds is negative, ds आपका negative आ जाए, that means, that means, given structure is, क्या है, unstable है, उसको कुछ mechanism से solve करना होगा, ठीक है, unstable है, unstable से मेरा मतलब क्या रहता है, unstable है, क्योंकि ds आपका negative आ चुका है, क्यों यह unstable है, तो मैंने भाई आपको एक बात सिखाया था, roller support कैसा move कर सकता है, horizontal direction में, ऐसा move कर सकता है, यदि मैं आप लोगों को कहूँ, कि मेरे पास same frame कुछ इस परीके से बनी है, यह आपका roller support है, यह roller support इधर move कर सकता है, लेकिन क्या इस roller support के पकड़ के मैं साब गुमा सकता हूँ, क्या, नहीं गुमा सकता, क्यों, क्योंकि यह rigid joint है, यह joint जो है, आपका rigid है, यहाँ पर rotation allow नहीं होता है, हर एक joint पर कितने reaction आते हैं, Rx, Ry, Mz, यह तीन reaction आते हैं हर एक joint पर, तो यह जो Mz आ रहा है, वो इसको rotate नहीं होने दे रहा है moment को, मतलब यह column को पकड़ लूँ यदि मैं इस roller को, तो मैं ऐसा ऐसा इस member को नहीं गुमा सकता, क्योंकि यह joint rigid है अपने आपने, वहीं यदि मैं यहाँ पर क्या कर दूँ, एक internal hinge डाल दूँ, internal hinge डाल दिया मतलब मैंने क्या कर दिया, यह bending moment को यहाँ से खतम कर दिया, internal hinge क्या करता है, bending moment को release कर देता है, अब bending moment को release कर दिया, तो यहाँ पर आपने internal hinge जैसे ही डाला, bending moment release हो चुका है, यह joint अब खुल जाएगा आराम से, आप यह column को पकड़ो इसको, यह पूरा खोल दो तूड गया ना मतलब मेंबर क्या है? अनिस्टेबल है structure क्या हो चुका है? अनिस्टेबल हो चुका है मतलब यदि मैं कहूँ कि मैं चाहूँ तो यह खिलोना बन चुका है मेरे लिए इसको मैं असा-सा घुमा सकता हूँ क्योंकि यहां पर बेंडिंग मोमेंट जिरो कर दिया मैंने कोई resistance ही नहीं है rotation आ सकता है तो यदि मैं कहूँ तो यह कुछ इस तरीके से देखो इन दो मेंबर के बीच में 90 डिगरी है तो यह मेंबर इन दोनों के बीच में 90 डिगरी मेंटेन रहेगा लेकिन क्या हो सकता है यह देखो इन दो के बीच में 90 डिगरी मेंटेन है लेकिन यहां के बाद यह ऐसा आपका खुल सकता है पूरा की पूरा मतलब यह आपका vertical member जो था ना यह आपका आप चाहें तो मैं इसमें नाम लिख के बता सकता हूँ यह था A, यह था B, यह था C और यह था D तो यह पूरा खुल सकता है यह तो joint A, यह B यहां आ चुका है B- और यह C, यह आपका हो चुका है C- और यह D, यह हो चुका है D- मैंने वो पूरे vertical member CD को CD- CD-D- horizontal में convert कर दिया, पूरा खोल दिया possible है क्योंकि internal hinge डाल के मैंने उसको unstable कर दिया है So I do not want unstable in my structure तो कभी भे आपको unstable structure नहीं चाहिए Unstability आपको केसे judge करना है जब भी आपके पास static indetermination negative हो जाए मतलब क्या है एक force कम लग रहा है मैं आपको पहले बता चुका हूँ यदि मैं बोलता हूँ कि ds equal to 1 आ रहा है positive इसका मतलब क्या है कि एक force ज़्यादा लग रहा है जिसको मैं analyze नहीं कर पा रहा हूँ जिसके लिए मुझे एक और equation की जर्वत होती है यह meaning होता है ds equal to 1 मिलने का और ds equal to negative 1 मिलने का मतलब क्या होता है कि एक force कम लग रहा है जितनी जरूरत है न उससे एक force कम लग रहा है जिसके कारण structure balance condition में नहीं structure unstable हो चुका है और वो force कौन सा कम लग रहा है यहाँ पर bending moment क्योंकि आपने उसको release कर दिया है bending moment को getting my point या फिर एक और game खेल सकता हूँ मैं यहाँ पर कैसा कि मुझे इसको stable बनाना है सर मैं यहाँ पर internal hinge हमेशा provide करना ही करना चाहता हूँ सर फिर भी मैं इसको stable कैसे बना हूँ सर बताईए तो मैंने क्या किया बेटा बिल्कुल मैं इसको वापस stable बना सकता हूँ कैसे बना सकता हूँ देखते हैं इसको मुझे यदि stable बनाना है तो मैंने क्या किया भाई यहाँ पर आप internal hinge provide करना चाहते हो provide कर दो no problem लेकिन यहाँ पर आप आप roller मट डालो आप यहाँ पर अप क्या कर दो hinge डाल दो यदि यहाँ पर hinge डाल दिया तो यह hinge इधर-इधर जाए गई नहीं क्यों क्योंकि इस पर तो क्या लगता है RX, RX लगता है यहाँ पर RX लगता था क्या actual force नहीं यह roller था, move कर सकता था यहाँ पर केवल vertical reaction लगती थी RY, इसके कारणी इधर-इधर move कर सकता था लेकिन अभी फिलाल में यहाँ पर क्या लग सकता है RX, RY दोनों लगेगा जो इसको इधर-इधर नहीं जाने देगा तो यह stable हो गया इसका DS भी आप चेक करना चाहें तो DS भी चेक कर लो इस वाले का DS चेक करो कितना आता है आपको पता लग जाएगा मैंने यह डाल कर एक additional value दे दी जो इसको determinant बना देगी DS क्या हो चुका है यहाँ पर external देखो, यहाँ पर दो reaction आई होगी अब इस बार, यहाँ पर भी दो reaction आई होगी so external indeterminacy की बात करों तो 4 minus 3 equal to 1 so DS कितना हो गया externally 1 आ चुका है आप लोगों के पास और internal कितना आता है internal minus 1 आ ही रहा था तो आपका external indeterminacy और internal indeterminacy जोडने पर मेरे पास कितना आ चुका है static indeterminacy 0 आ चुका है 0 आ चुका है, मतलब determinate है, stable है, कोई problem नहीं है तो जब भी static indeterminacy 0 हो या 0 से बड़ी हो आपका structure या आपका member stable भेता है, लेकिन negative हो जाती है, तो फिर वो क्या हो जाता है unstable हो जाता है, तो देखो मैंने एक force लगा कर, मतलब support को change करते हुए इसको क्या बना दिया structure को stable बना दिया, क्या यही एक अकेला solution है इसका नहीं, एक और solution हो सकता है या तो आपे काम कर दो, internal hinge डालो ही मत यह करा, यहाँ पे भी आप roller ही रखना चाहते हो यदी, तो roller ही रखो फिर यहाँ internal hinge मत डालो, तब भी आपका frame पूरी तरीके से determinate रहेगा समझ में आरी मेरी बात क्या कहना चाहरा हूँ तो solution यह भी हो सकता है यह भी इसका solution हो सकता है तो both are statically determinate इसके लिए भी ds equal to 0 ही निकलेगा इसके लिए भी ds equal to 0 ही निकला है ठीक है, तो यह आपका case हो सकता है अच्छा, एक और question में last यहाँ पर बताता हूँ आप लोगों को कि मैं आप लोगों को एक question कराता हूँ, question number 11 question number 11 assignment का अच्छा, यह solution हो गया एक और solution यह भी हो सकता है इसके लिए भी मैं बना देता हूँ यह भी हो सकता है और यहाँ पर भी आप roller डाल सकते है तो यह भी spike क्या हो चुका है solution हो चुका है आप लोगों को कोई भी internal hint डालना नहीं है clear है, आप लोग समाझ चुके हैं, लेकिन मैं यहाँ लिख नहीं रहू क्योंकि confusion नहों जा तो मैंने इसको पहले इसमें convert किया और stable बना दिया तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, solution solution of problem solution किसका unstable से stable कैसे बना जाए उसका solution है यह हमारे पास stable आ चुका है हलाकि stability और unstability में एक अलग से बड़ा topic पढ़ाने वाला हो तब यह वापस से repeat भी करूँगा तो यहाँ पर मैं भी solve कर रहा हूँ, अभी फिलाल के लिए question number 11 जल्दी से जो की assignment का question है उसको solve करते हैं, बात खतम करते हैं इस वाले वीडियो की तो question में हमें क्या दे रखा है यह एक frame दे रखी है और frame में आप लोगों को एक क्या नजर आ रहा है हिंज नजर आ रहा है और यहाँ पर भी हमारे पास क्या है एक हिंज है ठीक है, यहाँ पर एक horizontal force लग रहा है यहाँ पर एक vertical force लग रहा है और यहाँ एक internal hinge दिया है बुला है, यहाँ पर static indeterminacy निकालो static indeterminacy में क्येसे निकालूंगा भाई static indeterminacy निकालना तो मिल दिया बहुत आसान है external indeterminacy निकाल दू पहले external reaction minus number of equilibrium condition पहले देखो external reactions कितनी आ रही है vertical load लग रहा है लेकिन साथ साथ में क्या लग रहा है horizontal load भी लग रहा है यह जानना बहुत ज़री है आपको तो vertical के साथ horizontal भी लग रहा है मतलब यह जो hinge support है यह पूरी की पूरी reaction देगा vertical भी देगा horizontal भी देगा मतलब इस पर क्या आने वाला है दो reactions आने वाली है यदि मैं यह horizontal force को हटा दूना तब यहाँ पर मुझे केवल एक ही reaction लेना पड़ेगा क्योंकि vertical force है तो क्यावल vertical reactions आएगी लेकिन यहाँ पर अभी फिलाल में horizontal force भी है तो मुझे दोनो reaction लेना होगी इस पर भी दो reaction हमारे पास आ चुकी है तो यहाँ पर भी दो reaction तो दो reaction आ चुकी है तो number of equilibrium condition summation fx, summation fy, mz तिनों में consider कर रहा हूँ तो यह हो चुका है आपका horizontal forces आने पर आपको bending moment consider करना पड़ेगा मतलब summation fx equal to 0, summation fy equal to 0 summation mz equal to 0 सब कुछ तिनों हम consider करेंगे तो यहाँ पर 2, 2, 4 external reaction minus 3 equal to क्या आ चुका है 1 आ चुका है यह external reaction आ गई internal reaction के दिए मैं बात करूँ so 3c minus released reaction so internal indeterminacy c number of loop नज़र आ रहे हैं क्या नहीं यह तो open है ना भीया so no loop तो c का value 0 minus rr release reaction आ रही है हाँ नज़र आ रही है यह release reaction यहाँ पर कितना value दे रही है 1 का कैसे निकाला m minus 1 करके m dash minus 1 करके internal ing से 2 member जा रहे थे so 2 minus 1 1 आ गया आप लोग समझते में क्या बात कर रहा हूँ so यहाँ पर हमने लिख दिया 1 so हमारे पास value कितनी हो गई minus 1 तो यहाँ पर हमने लिखा total static indeterminacy total static indeterminacy will be equal to external indeterminacy plus internal indeterminacy so यहाँ पर dse हमें कितना मिला था plus 1 मिला था और यहाँ पर हमें कितना मिला minus 1 मिला तो value कितनी हो गई हमारे पास 0 आ चुकी है static indeterminacy गा clear इतनी बात पूरी समझ में आगई आपको so यह क्या है aesthetically determinate है इसको आप क्या कहते हैं जब भी आपको 0 मिलती है stable भी है aesthetically determinate भी है तो यह आपके हमने number of questions इस वीडियो में solve करें है आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं कि यह क्या है यह है आपका aesthetically aesthetically determinate and stable stable क्यों है क्योंकि static indeterminacy क्या हो रही है static indeterminacy greater than 0 है इसलिए less than 0 होती है मतलब negative होती तो unstable हो जाता है तो देखिए यह पूरा picture यहाँ पर मैंने question number 11 solve कर रखा था आफ्री तक आप लोगों का यहाँ पर मैंने question number 10 solve कर रखा था assignment का और यह number of questions मैंने solve कर रखा के बताए आप लोगों को जब आपके structure पर आपके members पर आपके beams पर आपके frames पर load लग रहे हो तो किस pattern में किस तरीके से number of equilibrium equations consider करना है किस तरीके से आपको यहाँ पर external reactions निकालना है according to applied loads वो आप लोगों को यहाँ पर हमने इस वीडियो में सिखाया है ठीक है तो यहाँ तक हम लोगोंने पूरी तरीके से static indeterminacy rigid jointed members में या rigid frames में calculate करना सीख लिया है बात खतम यहाँ तक कि अब मैंने बताया था डो type के structure होते एक होता है rigid structure एक होता है pin jointed structure मतलब truss तो मैं rigid structures के पूरी discussion कर चुका हूँ एक static indeterminacy निकालने के लिए next videos में हम किस की बात करेंगे trusses में मतलब pin jointed structures में किस तरीके से हम calculate करेंगे static indeterminacy उस पर आप लोगों देखने को मिलेगा आप लोगों को ठीक है चलिए थैंक्यू